कल जो मेच हो गया था दो आक्टुबर को गौहाटी और साउथ अफरीका के बीच उस मेच में क्या-क्या खामिया थी गौहाटी के स्टेडियम में फिर दिखा है कूप रवंधन मैदान पर निकला है निकला था एक बड़ा साप तो उस पर भी फ्लर्ड लाइट में आई थी खराबी गौहाटी के बर्शापरा स्टेडियम की बात कर रहे है एक बार फिर से कूप रवंधन का नजारा देखने को मिला था यहाँ भारत की पारी के दोरान मैदान पर साप निकलाया और खेल रोकना पड़ा था उस दोरान 5 मिनिट के लिए इसके बाद दक्षिन अफरिका की पारी में फ्लर्ड लाइट में खराबी आ गई थी और एक बार फिर से खेल को काफी समय के लिए रोप दिया गया था आपको मता दे कि असम क्रिकेट संग ACA की मेजबानी में खेले जाने वाले अंतराश्ट्रे मेचों में अक्सर कूप रवंधन देखने को मिला जाता है रविवार को यहां के बोर्शापारा स्टेडियम के भारत बनाम दक्षिन अफरिकाची 20 अंतराश्ट्रे मेच में यही हालत रही मेच में भारतिय पारी के दोरान मेदान पर एक साथ निकल आया तो वही दक्षिन अफ्रिका की पारी के दोरान स्टेडियम में फ्लोड लाइट या खराबी के कारण दूसरी बार मेच को रत करना पड़ा दक्षिन अफ्रिका की पारी में बिजिली गुल हो गई आपको बता दे कि तीसरे ओवर में दीपक चाहर की पहली गेन के बाद जब दक्षिन अफरिका की टीम को दो विकेट पर पांच रन बना कर संगश कर रही थी तब ही चार फ्लोड लाइट टावरों में से एक की बत्ती अचानक से गुल हो गई 18 मिनित तक खेल को रोग दिया गया था और इस दोरान सभी खिलारी ड्रेसिंग रूम में वापस चले गए थे खेल फिर से शुरू होने से पहले सभी लाइटों को एक बार एक एक करके जलते लगभग 6 मिनित लगे उसके बाद लोगों ने जम कर ट्रोल किया है बता दे कि सच उन्होंने PTI भाशा से कहा हमारे पास बिजली के पहलू को संभालने वाली तीन पाटिया है हमारी अपनी 25 अदस्य ची राज्य के बिजली विभाग और एक तीसरा आउट्सोर्स समू है ये घटना शायद वोल्टेस की समस्या के कारण हुई थी कुछ टफनी की खराबी के क पहले मीडिया दल को भी इसी तरह की समस्याओ का सामना करना परा था आपको बता दे कि क्योंकि मैच में कुछ ओवर तक रोशनी नहीं थी 2020 में भी हुई थी ये परिशानिया आधिकारिक की गल्ती को पता लगाने में घंटों लग गये थे बता दे 2020 में क्या हुआ था बार किया और इस तल पर पीछले अंतराश्ट्रे मेच के दौरान भी कूप रवंधन ने सुर्ख्या बटोरी थी वही जनवरी 2020 में भारत श्री लंका के बीच जो शुरुआ थी टी 20 अंतराश्ट्रे मेच के दौरान तीन स्तर के कवर के बाद पीछ में पानी से गीली हो गई थ और एस ये ने तब भी सफाई दी कहा है ड्रायर और स्ट्रियम आइरन बैटरी से चलने वाले पंखे और अन्य उतकरन का इस्तिमाल करके स्टेडियम को सुखाया गया आपको बता दे काफी ये खलत साबित हुआ गौहाटी की बेज़ती की गई गौहाटी में पहली बार ये नहीं हुआ मिस मेनेजमेट पिछले साल भी यही हुआ था गौहाटी के बरशापारा स्टेडियम में पिछले अंतराश्ट्रे मेच के दौरान भी कूप्रवंधन मे सुर्ख्या मटोरी थी वही जनवरी 2020 में भारत श्री लंका के बीच जो ये मेच हुआ था तब भी यही हुआ था दौरान तीन स्टर के कवर के बाद पीच पानी से गिली हो गई थी आपको बता दिया सम्क्रिकेट संग ACA की मेजबानी में खेले जाने वाले अंतराश्ट् रहा लेकिन एक गलती की वज़े से दुनिया भर में बीश्व भर में अब असम गौहाटी की जो ये इंटरनेशनल स्टेडियम है उसकी धजिया उड़ गई वही सौथ अफरीका की पारी के दौरान स्टेडियम के फ्लर्ड लाइट पूरी तरह से खराब हो चुकी थी दू झाल